Hello everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं बनाने जा रही हूँ कटहल। तो वैसे कटहल किसको किसको बहुत ज़्यादा पसंद है, अगर थोड़ा बहुत कम भी पसंद होगा ना तो आज का वीडियो देखेंगे आप लोगों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। बिल्कुल नया तरीका है। तो चलिए बनाने की प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो वीडियो पूरा ज़रूर देखिएगा, अगर पहली बार चैनल में आए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ सबसे पहले तो इसके मसाले भून लेते हैं। तो यहाँ मैंने ये सारे खड़े मसाले लिए हैं जिससे कि बहुत अच्छा टेस्ट आने वाला है। हम कोई भी पीसे मसाले यूज नहीं करेंगे, सारे खड़े मसाले ही लेंगे और उसको हल्का सा भून लेते हैं। यही हम साथ में लहसुन भी ऐड कर देते हैं। और अब इनको हल्का सा भूनने के बाद और जैसे ये भुन जाएंगे ना तो हम इनको बिल्कुल महीन पीस लेंगे पानी ऐड करके। और यही मैंने ये मिट्टी का बर्तन यानी मिट्टी की एक हांडी ली है, इसमें सरसों का तेल मैंने गर्म कर लिया है। सरसों का तेल ही यूज करिएगा, बहुत अच्छा टेस्ट आता है। यही मैंने कुछ खड़ी लहसुन की पोथी ली हुई है, मतलब इस तरह से खड़ी लहसुन ली है और इसको इसमें ऐड कर देंगे। साथ ही छोटी छोटी सी प्याज को भी बिना कट किए इसमें ऐड कर देना है। और यहाँ मैंने ये कटहल लिया है, इसको कट करके अच्छे से वॉश कर लिया है और इसमें सारी चीज़ें ऐड करके और इसका हल्का कलर चेंज होने तक, अच्छे से पकने तक इसको इस तरह से फ्राई कर लेना है। ये देखिए जैसे ही सारी चीज़ें फ्राई हो जाएंगी तो हम इनको निकाल के अलग रख लेते हैं। और यही मैंने तीन बारीक कटी हुई प्याज ली है और इसको भी गोल्डन ब्राउन होने तक पकने देते हैं। तो प्याज को इस तरह से भून लेना है और जैसे ही इसका कलर जो है गोल्डन ब्राउन हो जाएगा तो यहीं हम और चीज़ें ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने तेज़ पत्ता पहले नहीं ऐड किया था तो इसमें तेज़ पत्ता ऐड कर देते हैं। और ये देखिए अब प्याज का कलर जो है बिल्कुल चेंज हो गया है, प्याज अच्छे से पक गई है। तो यहीं अब इसमें हम एक चम्मच तक बेसन ऐड कर देते हैं, इससे बहुत अच्छी ग्रेवी बन के रेडी होती है। और जो हमने मसाले भुने थे उसका पेस्ट बना लिया है, इसमें भी इसको ऐड कर देते हैं। और साथ ही यहाँ चुटकी भर हल्दी पाउडर ऐड कर देते हैं और काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड करेंगे कलर के लिए, इससे कलर बहुत अच्छा आ जाएगा। सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे और यहीं हम थोड़ा सा पानी और ऐड कर देते हैं और बस इसको पकने के लिए रख देते हैं। इसको हम ढक देते हैं और कम से कम दो या तीन मिनट के लिए इसको धीमी धीमी आंच में पकने देंगे। गैस के फ्लेम को बिल्कुल लो ही रखना है। और अब हम चेक कर लेते हैं, ये देखिए सारे मसाले अच्छे से पक आए हैं और इसकी जो स्मेल है बहुत अच्छी आ रही है। तो यहीं हम कुछ ये खड़ी हरी मिर्च ऐड कर देंगे और साथ ही जो हमने ये सारी चीज़ें फ्राई करके रखी थी इसमें ऐड करके और बस इसको मिक्स करेंगे। और ये देखिए ये मतलब बिना पानी ऐड किए, बिना ग्रेवी के ही इतना ज़्यादा टेस्टी दिख रहा है। तो जिन लोगों को चिकन वगैरह बहुत ज़्यादा पसंद होगा तो उनकी तो ये बहुत टेस्टी ही लगने वाला है। तो ये देखिए बहुत अच्छा दिख रहा है। और यही हम ग्रेवी के लिए इसमें पानी ऐड कर देंगे। तो जिस हिसाब से आपको ग्रेवी रखना है उस हिसाब से इसमें पानी ऐड कर देंगे। अगर आप चावल के साथ सर्व कर रहे हैं तो ग्रेवी थोड़ी सी ज़्यादा ही चाहिए होती है। तो यहाँ मैंने लगभग डेढ़ गिलास तक इसमें पानी ऐड कर दिया है।
और स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। यही हम थोड़ा सा कस्तूरी मेथी ऐड कर देते हैं, इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। साथ ही यही चुटकी भर काला नमक ऐड करेंगे और बस इसको मिक्स करके ढक के इसको पकने के लिए रख देते हैं। तो लगभग 10 मिनट तक इसको धीमी धीमी आंच में पकने देना है। और ये देखिए 10 मिनट बाद अब चेक कर लेते हैं, कटहल की सब्ज़ी बनके रेडी हो गई है। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी दिख रही है, इसका कलर देखिए। और लास्ट में बारीक कटी हुई हरी धनिया ऐड करके और गर्मा गर्म इस सब्ज़ी को चावल के साथ, रोटी चपाती के साथ सर्व करेंगे। तो इसको बनाना भी बहुत सिंपल है और ये खाने में तो टेस्टी है ही बहुत ज़्यादा। तो अब हम इसको चलते हैं सर्व करते हैं। तो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और।